राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज के वीडियो में मैं आपको लड्डू गोपाल जी की बहुत ही सरल पूजा विधि बताऊंगी। सुबह में बहुत ही कम समय में आप कैसे गोपाल जी की सेवा पूजा कर सकते हैं, ये हम आज के वीडियो में जानेंगे। क्योंकि सुबह में सभी लोग बहुत ही ज़्यादा बिजी होते हैं, सभी के पास काम बहुत सारे होते हैं। ऐसे में अगर हम सुबह में भगवान की पूजा कर लेते हैं तो हमारा पूरा दिन बहुत ही अच्छे से गुजरता है और एक अलग सी एनर्जी हमें महसूस होती है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हम बहुत ही आसान तरीके से गोपाल जी की सेवा कैसे करें। तो देखिए, अभी हमारे गोपाल जी उठ गए हैं और अब मैं गोपाल जी को हल्के गुनगुने जल पिला दूंगी। आप सुबह में अपने गोपाल जी को उठा लें। इसके बाद आप चाहे तो उन्हें दूध का या आप जो भी भोग लगाते हैं उसका भोग लगा दें। मैं यहाँ पर आपको बहुत ही सरल विधि से सेवा करना बता रही हूँ कि अगर आप जॉब करते हैं या फिर आप अकेले रहते हैं और बहुत सारे काम करने हैं आपको, तो आप उस समय काम के साथ साथ गोपाल जी की सेवा कैसे करें। तो देखिए, जल पिलाने के बाद हम गोपाल जी को स्नान कराएंगे। और देखिए, अगर आप सुबह में गोपाल जी को भोग नहीं भी लगाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप जल ज़रूर पिलाएं। क्योंकि देखिए, गोपाल जी की सेवा के कोई नियम नहीं होते हैं, ना ही कहीं लिखा है कि आपको उनकी सेवा इसी तरह से करनी है। ये जो हम सेवा पूजा करते हैं वो हमारे मन के भाव होते हैं, जो कि गोपाल जी की कृपा से हमारे मन में आते हैं और हम उसी भाव से उनकी सेवा करते हैं। अब हम दीप धूप जला लेंगे। इसके बाद हम गोपाल जी को स्नान कराने के लिए कोई पात्र ले लेंगे और हम गोपाल जी को स्नान कराएंगे। तो देखिए, मैं यहाँ पर गुनगुने जल में थोड़े से तिल डालकर स्नान करा लूँगी, क्योंकि माघ का महीना चल रहा है और माघ के महीने में तिल का विशेष महत्व है। स्नान के बाद हम गोपाल जी को अच्छे से पोंछकर वस्त्र धारण करा देंगे। अब हम गोपाल जी का श्रृंगार कर देंगे। और देखिए, अगर आपके पास सुबह में टाइम नहीं है इत्र सेवा देने के लिए, तो आप गोपाल जी के वस्त्र पे इत्र ज़रूर लगा दें, ताकि गोपाल जी के पास अच्छी सी खुशबू आती रहे। इसके बाद हम गोपाल जी को चंदन से तिलक कर देंगे, दर्पण दिखा देंगे। इसके बाद हम गोपाल जी को उनके सिंहासन पे विराजमान कर देंगे। अगर आपको फूल मिल जाए तो फूल अर्पित करें, तुलसी पत्र ज़रूर से अर्पित करें। इसके बाद गोपाल जी को भोग लगा दे। तो भोग में आप फ्रूट या ड्राई फ्रूट का या जो भी है आपके पास उसका भोग लगा दें, जल अर्पित कर दें। इसके बाद प्रेम पूर्वक गोपाल जी की दीप धूप से आरती कर लें। तो इस तरह से आप सुबह में बहुत ही आसानी से गोपाल जी की सेवा पूजा कर सकते हैं। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।